Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Madras High court में एनएमसी रूल यानी 50 percent private seat on government fees के केस की हियरिंग कंप्लीट हो चुकी है और बेंच द्वारा Judgement रिजर्व रख लिया गया है। ये रिजर्व्ड रखा गया Judgement इसको सुनाने में एक वीक का समय लग सकता है। इसकी बाकायदा एक डेट अनाउंस होगी जो आज शाम तक पता लग जाएगी कि कौन सी डेट को ये Judgement सुनाया जाएगा और उस डेट को ये जो decision सुनाया जाएगा वो डायरेक्ट ही decision सुनाया जाएगा, डायरेक्ट ही Judgement सुनाया जाएगा। अब इस पर कोई हियरिंग नहीं होगी। अब हमारे दिमाग में यही क्वेश्चन आता है कि आखिर ये Judgement रिजर्व क्यों रखा जाता है। तो कुछ केसों में ऐसा होता है जो जज द्वारा Judgement रिजर्व रखा जाता है वो इसलिए रखा जाता है कि जो भी हियरिंग के दौरान आर्गुमेंट्स होते हैं उनको वेरीफाई करने के लिए ये Judgement तुरंत नहीं सुनाया जाता और केस को जज द्वारा फिर से रीड किया जाता है और उसको टाइप करवाने व अन्य केस को कोट करने के लिए इसमें समय लगता है। ये सारी फॉर्मेलिटीज पूरी होने के बाद Judgement सुनाया जाता है। इसलिए कुछ केसेस के Judgement को रिजर्व रखा जाता है और अभी इस केस की जो डेट है वो आज शाम तक फाइनल हो जाएगी कि कौन सी तारीख को ये decision सुनाया जाएगा और उसके बाद ही हमें क्लियर हो पाएगा कि ये decision किसके फेवर में है, यानी कि ये स्टूडेंट्स के फेवर में, एनएमसी के फेवर में है या private या Deemed University के फेवर में है। तो इसकी अभी कोई संभावनाएँ नहीं जताई जा सकती क्योंकि ऐसा जाहिर हुआ नहीं है। जो आर्गुमेंट हुआ था, बहस हुई थी कोर्ट में, उससे ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा है कि ये केस किस पक्ष में जा सकता है, ऐसे कोई संकेत नहीं मिले हैं। तो ये तो डिपेंड करेगा कि इसका जज द्वारा क्या फैसला दिया जाता है। तो जैसे भी इसके बारे में कोई भी अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।